हाई मैं प्रशान आप सभी का अपने यूटूब चैनल एक क्वीडियो कम्यूटी में स्वागत करता हूं तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वह मैं आपको थोई दिर बात बताऊंगा उससे पहले यहां पर हम चार्ट पर आना चाहेंग इसमें बताने बाली बात है आपको सिर्फ दिख रहा है कि प्राइस नीचे से उपर तक गया है लेकिन यहां पे बहुत बड़ा कुछ छुपा हुआ है जो आपको दिखने रहा है और वही चीज में आपको दिखाने की कोसिस कर रहा हूं अब देखें यहां पे हमें क्या-क इसके बाद यहां पे मुझे क्या पता चल गया है कि लोग बाई तो कर रहे हैं लेकिन यहां पे फ्रेस बायर्स इंट्वी नहीं कर रहे हैं तो बाई कोन कर रहे हैं जिन लोगोंने पहले यहां पे सेल कर रखा था वो यहां पे बाई कर रहे हैं और बाई करने के साथ साथ market से exit करें, इसको अगर हम technical term में बोलें, यहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पे आपका हो रहा short covering clear हो गया, यहनि यहाँ पे हम short covering को easily identify कर सकते हैं, यहनि पहला point होगा कि यहाँ पे हम short covering को आसान तरीके से identify कर सकते हैं इस video हम देखेंगे, तो जब short covering होता है, तो market का upside momentum होता, वो काफी limited upside momentum होता है, यहनि हम यहीं से wait करेंगे, कि market आपका गिरने वाला है, अब market कब गिरेगा, उसका idea भी हमें मिल जाएगा, यहनि यहाँ पे हमें कब entry लेना है वो भी हमाँ पता चल जाएगा SL क्या होगा, और साथी हमारा target क्या होगा, वो भी हमें idea मिल जाएगा, अगर हम यहाँ पे यह पता चल जाएगा, कि upside move के बाद market नीचे कब आएगा, इसका मतलब यह है, कि हाँ पे हम क्या identify कर रहे है, यहाँ पे हम reversal को भी identify कर लेंगे और उसके साथ-साथ यहाँ पे हम एक और चीज़ easily identify कर सकते है आपका overbought zone है या फिर oversold zone है अब यहाँ पे हमारे पास क्या information है बस एक information है, कि price आपका नीचे से उपर side की तरफ जा रहा है अब इसी के basis में हमने क्या identify कर लिए यहाँ पे short covering हुगा है अब आप सोच पे हमने कैसे identify किया यहाँ पे short covering हो रहा है और reversal को हम कैसे identify करें सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में step by step explain करूँगा तो इस वीडियो हम क्या क्या explain करेंगे short covering, reversal, overbought, oversold zone है या नहीं है उसके साथ-साथ यहाँ पे देखिए price आपका यहाँ पे last closing season यहाँ पे closing दिया था उसकी बार direct आपका यहाँ पे open हुआ है तो क्या यह नीचे सार की तरफ breakout है नहीं है नीचे सार की तरफ breakout यहाँ पे जो trap बिछाया गया है उस trap से भी यहाँ पे हम क्योंकि यह सारा crucial topic के उपर हम बात करेंगे details है और simple तरीके से मैं आपको यह सारा कुछ explain करूँगा तो इस वीडियो में आप last तक बने रही है और चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe जोड़ किजेगा क्योंकि इस तरह के content आपको generally free में कहीं और नहीं मिलने वाल है तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आते हैं देख सकते हैं वापस से हम HDFC Bank के 2 hour के चार्ट पे आगे अब यहाँ पे हम क्या देखेंगे हमने जो कुछ बता है उन सब को identify करेंगे लेकिन यहाँ पे हम कुछ चीजों का मदद लेंगे सबसे पहला यहाँ पे हम एक इंडिकेटर का इस्तेमाल करें जिसका नाम है MFI जिसको आप बोल सकते हैं money flow index अब यह money flow index क्या होता है यह आपका RSI की तरह होता है अगर आप यहाँ पे RSI में volume add कर देए तो आपका बन जाएगा MFI और इसका भी range आपका यह होता है 0-100 यह नहीं यह आपको over about और over sold वीजन तो बताता है साथी साथ यह आपको यह भी बताता है कि market में reversal कब आने वाला है तो यह आपको reversal के बारे बताता है इसके साथ साथ यह भी बताता है कि market में कब आपका short covering हो रहा है और कब आपका profit booking हो रहा है तो जब profit booking वाला section है उसको हम next video में cover करेंगे क्योंकि दोनों एक साथ यहाँ पर mix हो जाएगा इस video में सिर्फ और सिर्फ हम short covering के उपर focus करेंगे यहाँ पर हम reversal identify कर सकते हैं over about over sold identify कर सकते हैं तो अगर आप किसी एक indicator को इस्तिमाल करना चाहेंगे तो आप MFI यूज करेंगे या फिर RSI क्योंकि MFI में RSI तो है साथ यहाँ पर volume भी add हो जाता है RSI में सिर्फ और सिर्फ हम price के basis पर हम सारा कुछ मिलता है लेकिन यहाँ पर price और volume दोनों add हो जाता है और price और volume दोनों add करके हमें काफी accurate information मिलता है तो इसकी मदद से हम वो सारा चार point identify करेंगे साथ ही साथ यहाँ पर हम कुछ trend line का भी मदद लेंगे जो कि हम top और bottom को join करते हुए trend line draw करेंगे बस इतना ही चीज हमें use करना है इसके लबा कोई और चीज यूज नहीं करना ही ज्यादा complications वाला indicator इस्तेमाल नहीं करना है अब इसी के basis में हम कैसे सब कुछ identify कर सकते हैं चलिए देखते हैं तो यहाँ पर हम trend line और MFI most important हमारे लिए MFI है तो इन दोनों की मदद से हम देखेंगे कि जो हमने आपको बताया है चार point उसको कैसे identify कर सकते हैं कैसे अरली हम reversal को predict कर सकते हैं overbought, oversold और trap से कैसे बच सकते हैं तो सबसे पहले market का momentum किस तरफ है upside की तरफ है यहाँ पर अगर हम इस high और इस high को join करके client draw करते हैं और yellow और यहाँ पर जो multiple लोग बना है इन सब को join करते हुए एक नीचे में bottom line draw करते हैं तो इस तरह का line draw होता हुआ हमें दिख जाएगा अब यहाँ पर इसका तो divergence है price का, वो divergence आपका clear cut upside की तरफ दिख रहा है अब यहाँ पर नीचे में MFI का divergence देखें, तो MFI का divergence आपका नीचे side की तरफ जा रहा slightly traditional क्या होता है traditional यह होता है अगर आपका price upside की तरफ जाता है तो MFI का divergence भी आपका upside की तरफ ही जाना चाहिए लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा जो natural behavior है वो यहाँ पर उसके against जा रहा यह दोनों एक दूसरे against जा रहा मतलब कुछ नग कुछ यहाँ पर game किया जा रहा जो market का behavior है उसके against नहीं जा रहा मतलब यह जो price उपर side की तरफ जा रहा यह इसका natural behavior नहीं है उपर side की तरफ जाना यहा फिर MFI जो नीचे side की तरफ जा रहा इसका natural behavior नहीं है नीचे साइट की तरफ जा रहा है इन दोनों में से कोई एक यहाँ पर game खराब कर रहा है तो अब हम देखेंगे कि यहाँ पर actually हो क्या रहा है तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि price उपर साइट की तरफ जा रहा है तो price यहाँ पर not supported by volume यहाँ पर price action को volume support नहीं कर रहा है MFI support नहीं कर रहा है मतलब यहाँ पर price action में कुछ ना कुछ गरबरी है अब सबसे पहले यहाँ पर हम price action को चेक करने कोशिज करेंगे कि इसमें क्या कुछ गरबरी है तो हमें इसी के करीब हमें idea मिल गया था कि price आपका जबरदस्त उपर से नीचे साइड की तरफ गिरा है मतलब हो ना हो यहाँ पर क्या हो सकता है short covering हो सकता है ठीक है क्योंकि उसके बाद MFI जो continuously नीचे साइड की तरफ ही जा रहा है और price आपका upside की तरफ ही जा रहा है तो यहाँ पर हमें क्या idea मिल गया इतने दूर जाने के बाद हमें idea मिल गया यहाँ पर short covering के chances है short covering यहाँ पर हो रहा है अब क्या होगा जब short covering होता है तो price आपका ज़्यादा upside momentum नहीं दिखाता है उसके बाद वापस से उसको नीचे आना ही पड़ता है मतलब price यहाँ से अगर हम देखे तो आपको upside momentum दिखेगा लेकिन यह upside momentum छोड़े से period के लिए है मतलब यहाँ पर क्या आने वाला बहुत जल्द reversal भी आने वाला है यहाँ पर हम कावियाद तक reversal को भी सूंग सकते हैं उसको भी हम identify कर सकते हैं उसका भी हम उमीद आगे कर रहे हैं तो अब हम entry point कहां पर लेंगे sell कहां पर होगा और target price कहां पर होगा उसके लिए हम यहाँ पर किसका help लेंगे trend line का help लेंगे तो हमने bottom point को join करते trend line draw किया top को join करते लिए trend line draw किया अब देखिए उसके बाद price आपका upside की तरफ जा रहा continue हुए है अब यहाँ पर देखिए यह आपका gap down open हुआ है और इस time पर क्या हुआ अगर हम इस particular situation पर देखे MFI को तो MFI ज़्यादा कोई reaction नहीं दिखा है यानि gap down open होने के बाद भी MFI उतना कोई साप reaction नहीं दिखा है मतलब यह जो था यह आपका trap करने की कोसिस किया गया यानि जो लोग यहाँ पर short covering identify कर लिये उनको बताया गया है कि भाई आप यहाँ से market नीचे गिरने वाला क्योंकि जो trend line draw किया था उसके price नीचे आ गया लेकिन यहाँ पर हमें बचाया कोई यहाँ पर हमें बचाया MFI MFI बोला भाई अभी price नीचे गिरने वाला नहीं है यह trap है इससे तुम बच जाओ तो यहाँ पर हम क्या कर रहे है देखे हमने पहला short covering को identify कर लिया उसके बाद दूसरा है कि हमें यहाँ पर trap से बचा दिया मतलब यहाँ पर जो हमें नुकसान हो सकता था उस loss से हम बच गए यहाँ यहाँ पर हम trap से बच गए अब देखे छोटी छोटी चीज है बस हम trend line और MFI यूज करें हमें short covering बता दिया trap से बचा दिया अब देखे आगे क्या हुआ price आपका आगे और निकला है अब इसको मैं clear कर देता हूँ अब देखे वापस से इस line के करीब closing दिया अब यह candle आपका यहाँ पर closing दिया यानि हमें closing चाहिए था यह trend line से नीचे यह candle आपका trend line पर closing दिया इसको हम consider नहीं करेंगे अगला candle काफी नीचे closing दिया है मतलब इस छोटे से period में भी कुछ game किया गया उस game को हम उतना पकड़ नहीं सकते हैं थोड़ा वो तो यहाँ पर हमे ignore करना परेगा उसके बाद क्या करेंगे अगले candle यहाँ पर sell side की तरफ entry लेंगे यहाँ पर मेरा sell positions आ गया यहाँ पर मुझे perfect entry point मिल गया अब इस candle का length ज़्यादा है इस candle के highest point पे हम SL रख देंगे अगर candle का length छोटा रहता है तो यह point जो है वो मेरा SL बन जाता प्रोपर SL यहीं बनता है लेकिन अगर candle का length यहाँ पर ज़्यादा हो जो candle breakout दिया है तो candle के top point को भी आप as a stop loss की तरफ यूज कर सकते हैं यहाँ पर flexible stop loss है यह आपको ध्यान रखना परेगा यहाँ पर हम entry लेने से पहले एक बार और cross check करेंगे कि MFI में भी कोई divergence आया एक नहीं आया है वो नीचे साइड की तरफ आया एक नहीं आया है अगर हम इस point पर आते हैं देख सकते हैं MFI भी पहले सही आपका नीचे साइड की तरफ जाने को तयार था मतलब अब बता रहा है कि हाँ यह जो breakout है यहां पर तुम जा सकते हो तो यहां पर हम इंट्वी लेंगे तो मों किसे confirmation लेने के बाद उसके बाद कि आपका प्राइस आपका थोड़ा सा उपर गया है लेकिन अल्टिमेटली आपका प्राइस नीचे साइड की तरफ गिरा है और उसके बाद MFI यहां पर देखिए आपका बॉटम पर पहुंच गया यह नहीं यह क्या बता रहा है कि काफी हद तक MFI आपका स्लाइटली और सोल्ड जोन में आ चुका है यहीं लेवल आकर बात करें तो लगबग 25 करीब है और फॉर सेफ्टी रिजन यहां पर अगर बात करें तो इस लेवल के आसपास हम चाहें तो एकजिट कर सकते हैं तो टरगेट्वाइस अगर आपको फाइन करना तो यहां पर अप अपके बेस्ट बबर और बिखार्ई यह भी यहां पर हमें मिलता हुआ दिखा है ट्रेंद लाइड और MFI के बेईसिस पे अब हमने हैं क्या चीज आइदेंटिफाई करें लिया सबसे पहला हमने शॉट कभरिंग से बच गए अब यहाँ यहाँ पर हमने रिवर्सल को भी आइदेंटिफाई कर लिया काफी हद तक यानि रिवर्सल के लिए हम पहले से तयार बैठे थे अब क्या होता इस पार्टिकु klar जो ट्रैप हो सकता था उस ट्रैप से भी बच सकते था क्योंकि मुझे पता था पहले से कि रिवर्सल बहुत जल्द आने वाला है यहां पर हमने एक एक जामपल लेखा अब यहां पर इसके मल्टिपल एक्जामपल है तरी और एक्जामपल के थूरू इसको समझने की कोसिस कर सब्सक्राइब यहां पर यहां पर आपको टाइमफ्रेम को लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन यहां पर थाटी मिनट से नीचे आपको नहीं जाना है क्योंकि थाटी मिनट से नीचे जाएंगे यहां पर वालूम में में देखने को नहीं मिलेगा और थाटी मिनट से कम जा करता है उसको यह काफी हद तक फिल्टर नहीं कर पाएगा फिर यह उतना ज्यादा सावित नहीं होगा इसलिए मिन्मुम थार्टी मिनट का टाइम फ्रेम यूज करना और मैक्सिम आप कोई भी टाइम फ्रेम आप इस्तमाल कर सकते हैं तो डाउट जो टाइम फ्रेम को लेगे इहां पर आपका फ्लैट हो गया है म मिनकंद प्राइस को एम फाइक के तरब से सपोर्ट नहीं मिल रहा मतलब एक हो वॉल्म बी हद तक सपोर्ट नहीं कर रहा है यहाँ पे एक ही चीज हो सकता है, profit booking आने वाला है, क्यों आने वाला है, क्योंकि यह प्यूद बख, 52 विक, Hi के करीब पहुँच गिया है, अब 52 विक हाई करीब पहुँच गिया है, यह न ही profit booking आने वाला है यानि market में क्या आने वाला है reversal आने वाला है अब यहाँ पर देखिए हम ultimately क्या identify करें किसी भी condition में हम reversal को identify करें short covering नहीं हो रहा फिर भी हमे profit booking देखने को इलबा है और हम reversal को anyhow identify कर पा रहे हैं मतलब हमें यहाँ पर पता चल गया है यह जो upside momentum है वो ज्यादा देव तक टिकने वाला नहीं है वापस से price को नीचे side की तरफ आना यह नहीं इतना upside momentum के बाद ही हम क्या तयार थे यह नहीं price जैसे ही नीचे आएगा हम sell करने को तयार थे और इसके लिए हम क्या किया है यहाँ आएगन करती हुए trend line ट्रॉव की है और low को भी ज्याइन करते हुए trend line ट्रॉव की है थोड़ा gathering हो गया हम आप मैं clear करना चाहूंगा अब देखिये यहाँ पर हमारा दुनों trend line draw हो गया अब हम देखेंगे हमें closing कहाँ पर चाहिए था trend line के नीचे साइब अब देखिए यहां पर आपका नीचे साइब कर सकते हो तो अगला यहां पर मेरा क्या बन जाएगा अब यहां पर ध्यान देना यहां पर छोटा सा यह हमारा साथ के रूप में काम करेगा अगर ब्रेक आउट के रहता है तो क्या होता उसका highest point ही SL बन जाता यह नहीं यहां पर मेरा SL entry point clear हो गया अब मैंने क्या बदाया कि target पर इस कहां पर book करना अगर आपका MFI थोरा बहुत बहुत straight होता है यह नहीं तो इस तरह का V-shape बनाता है यह भी आपको ध्यान देना और इसके उपर भी एक strategy है वो भी मैं मैं आगे discuss करूँगा तो इसके उपर continuity में वीडियो और भी चलेगा इसलिए चैनल को subscribe जोड़ किजे और bell icon को जोड़ दबाएए ताकि आप कोई भी वीडियो miss न कर पाए तो यहां पर यह सारा practical चीज है जो कि आपको practically में बहुत ज़्यादा काम आएगा और live market में यही stop loss का भी इस्तेमाल कर सकते हो प्राइस आपका और नीचे साइट की तरफ आया है और अगर आप स्ट्वेट लाइन का वेट करना चाहते हो तो देखिए यहां पर स्ट्वेट लाइन आया मतलब इस लेवल के आसपास आपका MFI स्ट्वेट हुआ यहां पर स्ट्वेट हुआ हाए यहां पर यहां लेवल होगा जहां पर हम profit行了 करेंगे और हम अच्छा खासा profit यहां फिर fan ऑच्छा का सांता हो सकता है लेकिन यहां पर मुझे profit मिलता हुआ और प्रैस आपका वहां से नीचे साइड की तरफ गिरता ही जा रहा है यह दो हमने एक्जामपल देखा यहां पर और एक्जामपल लेखते हैं अब हम यहां पर आते हैं विप्रो के डेली चार्ट पर आगे यह नि हम और ज्यादा लॉंगर टाइम फ्रेम पर आगे अब जित है अब यहां पर में देखना है कि MFI का क्या reaction MFI का जो inclination है वो slightly आपका नीचे साइड की तरफ है गौर से देखेंगे तो हलका सापको नीचे साइड की तरफ inclination देखेंगा मतलब यह क्या बना रहा है यह हाई है उससे नीचे यह हाई है मतलब लोग है पैटरन का formation कर रहा MFI मतलब क्या है मतलब यह है कि इस upside मूव को MFI और वॉलूम भी देखेंगे तो वॉलूम भी कावियाद तक support नहीं कर रहा अब इस चीज को आपको manually identify करना परेगा इस चीज के लिए कोई scanner है नहीं आप जो भी stocks में ट्वेड करते हैं उसको watchlist में डालिए और आपको निट आई से देखना कि आपका MFI और price action दोनों में जब combination ना बैठें दोनों एक दूसरे का पोजिट हो या फिर एक उपर जा रहा हो एक फ्लैट हो या फिर एक नीचे जा रहा हो एक उपर जा रहा हो तो वह वहला situation आपको find करना जैसे वह वहला situation find करना तो आप reversal को easily identify कर सक देखिए अब यहां पर हमें इंतिजार कितना करना पर है यह लगबग आपका अप्रिल के में के मन्त से स्टार्ट हुआ था और में के मन्त में हमने लगबग इसके करीब यह नहीं हमें दो हाई चाहे था at least हमने यहां पर identify कि price को ultimately नीचे आना ही आना यह नहीं यहां पर मुझे पता है कि ultimately price नीचे साइड के तरफ आएगा और अगर आप long term के लिए investment करना भी करना तो वहां पर आप जब डिप मिलेगा तो उस डिप में यहां पर यहां पर यहां पर दो से 5% तक का extra आप profit बना सकते बांकि short term के लिए buy करना तो वहां पर दिप का इंतिजार करें करेंगे उसकी बाद price आपका upside के तरफ जा रहा है और पूरे में मन्त upside के तरफ गया और जून मन्त के हाफ तक upside के तरफ गया यहां पर हम क्या करेंगे हम कोसिस करेंगे कि maximum low touch हो और maximum high touch हो trend line draw करने का एक है क्विट एरिया भी है उसकी बाद हमें closing चाहिए था इस trend line से नीचे हमें यहां पर मिला है अगला candle open होते हैं यहां पर हम क्या करेंगे sell side की तरफ entry लेंगे यह नहीं sell side की तरफ entry point में रहा हो गया SL की बात करें यह जो highest point है SL की रूप में काम करेंगा और target price target price जो सबसे perfect होता previous support level इससे बहुत भीन आपको कोई target price नहीं दे सकता previous support level की बात करते हैं यहीं पर हम find करते हैं कि previous support level जहां पे candle कुछ के लिए कहां पर रुका था तो आपका एक यह लाइन बन जाएगा है अगर हम इस लाइन पर ट्रॉप में काम करता हुआ दिख रहा है उससे पहले अगर हम बात करें इस level पे थोरा बहुत रुखता हुआ market हमें दिख रहा यह भी आपका support की रुप में काम कर रहा यह भी आ यहां पर MFI करीवे स्ट्वेट हुआ है इस पार्टिकुलर लेवल के पास यहां पर भी हम चाहें तर प्रॉफिट बॉकिंग कर सकते हैं उसके बाद प्रैस आपका वापस से अपसर की तरफ निकल गया तो उसके बाद क्या कुछ हुआ वह मेरे काम का है नहीं हम प्रॉफि अगर हम बात करें तो उसके लिए आप MFI का लेवल इस्तिमाल कर सकते हैं सबको पता है कि 20 से नीचे आपका अवर सोल्ड हो गया और 80 से उपर यह आपका होगे अवर बॉट ठीक है दोनों लेवल ध्यान रखना है 80 से उपर अवर बॉट और 20 से नीचे अवर सोल्ड चाहे आप RSI यूज करें या MFI यूज करें दोनों के लिए यह लेवल सेम ही रहने वाला तियाँ पर हम एक और एक जामपल लेखते है आई रिवर्सल आने वाला रिवर्सल के लिए तयार होके आप सारा कुछ प्रोसेस जो मैंने पहले बदाया था उसको आप फॉलो कर सकते हैं सो उमीद करते हैं कि आपको यह वाला कॉंसेप्ट क्लियर समझ में आ गया होगा और इसके उपर हमारा आगे और वी वीडियो आएगा इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन दबार ना भूले सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिन